हिंदू पहले भी सुरक्षित नहीं थे और अब भी सुरक्षित नहीं है और शायद आगे भी सुरक्षित नहीं रहेंगे Bangladesh में। आपने हिंदुओं की जो जनसंख्या है जिस प्रकार से घटी है, वो साफ इंडिकेशन ये कर रही है कि Bangladesh के अंदर, जैसे कि पाकिस्तान के अंदर भी, ये एक मूवमेंट है और ये कुछ लोग इसको अपना एक धार्मिक कर्तव्य मानते हैं कि जितने हम गैर इस्लामी को हम इस्लाम में कन्वर्ट करेंगे उतना ही हम बहुत अच्छा काम, धार्मिक अच्छा काम कर रहे हैं। ये जो गोरा आदमी जिसकी हम बार बार बात कर रहे हैं, ये और कोई नहीं है, ये Donald Lu है। Donald Lu ये एक ऐसे शख्स हैं, ये जहां जाते हैं वहां तख्ता पलट की कोई ना कोई कार्रवाई हो जाती है।
जी। हम्म। हम्म।
याद है जब पाकिस्तान के अंदर इमरान खान ने बोला था कि मेरे को अप्रोच किया गया और मेरे को ये बोला गया, वो उसमें भी इन्हीं भाई साहब का हाथ था।
जी। Bangladesh के अंदर 5 अगस्त को क्या हुआ ये पूरी दुनिया ने देखा था। उसके बाद वहां पर जो हिंदुओं पर अत्याचार हुए वो भी पूरी दुनिया ने देखा है। और Bangladesh और भारत जो पड़ोसी मुल्क है, Bangladesh में जो तख्ता पलट हुआ है इसका असर भारत पर क्या होगा, उस पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद है कर्नल एन के शर्मा। शर्मा साहब, Bangladesh में 5 अगस्त तक सुबह तक सब कुछ ठीक था और अचानक 1 बजे बाद हालात बिगड़ गए और Sheikh Hasina को सिर्फ 45 मिनट का सेना ने समय दिया कि जो आपको करना है वो 45 मिनट आपके पास। उसके बाद आपने देखा ही है कि हालत किस तरह से बिगड़ गए Bangladesh के। उसके बारे में आप क्या कहना चाहते हैं?
देखिए, जो हमको दिखता है वो होता नहीं है, ये मेरी पुरानी लाइन है। और जो होता नहीं है वो बिल्कुल नहीं होता, और जो बिल्कुल नहीं होता शायद वही होता है। आप जिसे कह रहे हैं कि अचानक ये क्या हुआ, ये अचानक नहीं हुआ। इसकी जो पृष्ठभूमि थी या जो इसकी कथा थी वो बहुत पहले से लिख, लिखी, लिख चुकी थी। हमें ऐसा दिखा। मैं आप, आज, आज आपको मैं चाहूंगा कि थोड़ा सा इसके बैकग्राउंड में जाएं, बिकॉज जब तक जड़ तक नहीं जाएंगे तो प्रॉब्लम इतनी आसानी से पकड़ में नहीं आएगी। देखिए, 1971 को हम सब जानते हैं Bangladesh हमारा आजाद हुआ और उसमें भारतीय सेना का जो भी रोल था वो बहुत पॉजिटिव रोल था और लोगों ने उसे बहुत सराहा भी।
जी। हम्म।
जनरल नियाजी जिन्होंने इंस्ट्रूमेंट ऑफ सरेंडर साइन किया, वो इस जख्म को भूले नहीं और ना ही कोई भूल सकता है।
हम्म। हम्म।
उसके बाद ये सारी चीजें शुरू हुई आहिस्ता आहिस्ता और आहिस्ता।
अगर हम लॉसेस की बात करें तो ठीक है, इंडियन आर्मी के जो लॉस थे, हम कहते हैं कि हमारे जो शहीद हुए वो तीन हज़ार, लेकिन पाकिस्तान के जो शहीद हुए वो आठ हज़ार। ये नंबर गेम नहीं है, लेकिन ये बता रहे हैं कि कितनी शिद्दत से ये वहाँ पर लड़ाई हुई थी 71 में। और हम लोगों ने भी Bangladesh की आज़ादी के लिए अपना खून और अपना पसीना बहाया। हमारे देश के सैनिकों ने अपना सुप्रीम सेक्रीफाइस, सबसे बड़ी जो हमारा सेक्रीफाइस होता है अपने प्राणों के आहुति, हमने वो भी वहाँ पे दी। तो अब दिल दुखता है जब ये सब बातें, इसलिए मैं चाहूँगा कि बातों को आप समझ पाए। ये एक ऐसा सिचुएशन बनी हुई है, इसमें अगर आप देखें तो हमारा इस साइड का जो हमारा वेस्टर्न फ्रंट का जो हमारे नेबर है पाकिस्तान, वो भी बड़ा खुश है।
जी जी
चाइना को देखो तो वो भी मंद मंद मुस्कुरा रहा है।
जी।
अमेरिका को देखो
कर्नल साहब, मैं आपसे एक सवाल जानना चाहता हूँ, ये पटकथा कब लिखी गई या चाइना ने लिखी? इस, इस साजिश के पीछे आखिर है कौन? चाइना है, पाकिस्तान है, अमेरिका है, और ये कितने महीने पहले से चल रहा था, अगर आप बता सके तो।
बिल्कुल, ये ये आपने जो प्रश्न पूछा वही मूड क्वेश्चन है और वही प्रश्न मैं चाहता था कि मैं आपसे आपको मैं जवाब दूँ। जो हम अभी ऊपर देख रहे हैं, ये स्टूडेंट अनरेस्ट का जो आप हम नाम लगा सकते हैं और हम इसके ऊपर भी बात करेंगे कि ये कैसे चीजें, कैसे इवेंट्स अनफोल्ड हुई। लेकिन अगर हम पहले ये जान लें कि इसके पीछे जो मेन प्लेयर या मेन एक्टर क्या है, तो हमारे लिए समझने में बड़ी आसानी होगी। देखिए, <clears throat> ये तो सबको मालूम है कि sheikh hasina ने जो अवामी लीग की, उन्होंने बहुत अच्छा सा बैलेंस बनाया हुआ था बिटवीन इंडिया एंड चाइना। वो चाइना से इन्वेस्टमेंट भी लेती थी, लेकिन भारतीय हमारे देश के लिए भी कोई ऐसा एक्शन नहीं किया जो कि हमारे स्ट्रेटेजिक या सामूहिक किसी हमारी दृष्टि से हमारे देश के खिलाफ था। वो बहुत डेलिकेट बैलेंस मेंटेन करके रखा हुआ था। ये चीज नापसंद थी तो किसको नापसंद थी? यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका को। तो कहीं ना कहीं अमेरिका का और Bangladesh का ये जो अनईजी रिलेशन है, ये आपका नहीं है, ये तब से है जब से चाइना ने belt and road initiative initiate किया, उसमें Bangladesh ने उनका साथ दिया, जो कि अमेरिका नहीं चाहता था। अमेरिका कभी नहीं चाहता था कि Bangladesh चाइना के करीब होए। उसके बाद में अमेरिका ने क्वाड का फॉर्मेशन किया। बेसिकली वो भी चाइना के अगेंस्ट ये कंपनी ये कंट्रीज थी।
Bangladesh ने उसमें भी आने से मना किया। तो ये सब चीज दर्शाती है कि अमेरिका बहुत देर से कोशिश कर रहा था कि किसी प्रकार से Bangladesh को हम अपनी तरफ से करें ताकि हमारे पास में इस रीजन के अंदर चाइना को काउंटर करने के लिए और भारत को काउंटर करने के लिए उनके पास में एक स्ट्रेटेजिक लोकेशन हो, एक स्ट्रेटेजिक पार्टनर। ये ये इतना ये इतना आसान नहीं है इस चीज को अगर आप अभी से हम लेना शुरू करें तो अगर हम बात कर रहे हैं प्रॉब्लम की, कब से अमेरिका को अगर Bangladesh के साथ में जो इशू था, अगर आपने कभी नाम सुना होगा, दो तीन चीजें आपको यहाँ पे जान लेना बहुत जरूरी है।
जी सर।
एक एक छोटा सा द्वीप है, वैसे वो कोरल आइलैंड है, जिस द्वीप का वैसे तो साइज में वो 10 किलोमीटर बाय 8 किलोमीटर कोई बहुत बड़ा आइलैंड नहीं है।
सर आप बता सकते हैं ये द्वीप कहाँ पर, कोरल आइलैंड जो आपने बताया है ये किस जगह है सर, ये इसकी लोकेशन?
ये अगर आप देखिए तो ये बे बे ऑफ बंगाल के अंदर है और सेंट मार्टिन सेंट मार्टिन इसका नाम है।
जी।
अगर आप मैप में देखेंगे तो आपको एक बिंदु के माफिक दिखेगा। ये जो आइलैंड है कोरल आइलैंड, ये पार्टीशन से पहले ये भारत का था, लेकिन जब उन्नीस सौ सैंतालीस में जब पार्टीशन हुआ और हमारा वेस्ट पाकिस्तान बना तो ये पाकिस्तान के पास पहुंच गया।
जी।
ये जो द्वीप है, इस द्वीप के ऊपर बर्मा ने, म्यांमार जो है अभी, वो उनका भी अपना क्लेम था, लेकिन एक स्टेज के बाद में बर्मा के साथ में बात हुई और बर्मा ने अपना इसका क्लेम छोड़ दिया।
जी। जी, जी। हम्म।
और ये यही है वो द्वीप है जिस जिस पर ये अमेरिका अपनी निगाहें गाड़े बैठा हुआ है, क्योंकि अगर इस इस द्वीप पर सेंट विंसेंट सेंट बिकॉज अगर ये ये द्वीप इनके पास में अगर किसी प्रकार से इनको मिल जाए तो ये इनका नेवल बेस हो सकता है, इनका एयर बेस हो सकता है, जहां से बैठ के ये चाइना ये पूरा Bay of Bengal Indian Ocean तक ये अपना कंट्रोल कर सकते हैं और ये इंडिया के ऊपर भी पूरी अच्छी तरह नजर रख सकते हैं।
इस द्वीप के ऊपर, कोरल आइलैंड के ऊपर सर,
और एक यही रीजन है,
तो सर आप कहना चाहते हैं कहीं ना कहीं आप लड़के पीछे अमेरिका का हाथ है इस द्वीप को लेने के लिए?
मैं आपने तो इनफैक्ट पूरी मेरी स्टोरी छोटी कर दी। चलो मुझे बहुत अच्छा है कि आपने एकदम पहचान लिया। हंड्रेड परसेंट जो इसके अंदर प्रिंट आपको दिख रहे हैं वो अमेरिका के प्रिंट। हालांकि लोग कहेंगे कि चाइना,
सर तो चाइना का नाम भी आ रहा है, कहीं ना कहीं चाइना को भी इससे फायदा मिलेगा जो उन्होंने श्रीलंका में किया, नेपाल में किया, म्यांमार, अब Bangladesh.
देखिए ऐसा है, चाइना इसमें बेनिफिशियरी जरूर है, चाइना को इसमें फायदा जरूर हुआ,
और सर पाकिस्तान तो उसका पिट्ठू है ही, पाकिस्तान तो चाइना का पिट्ठू है ही है।
नहीं वो जरूर है, लेकिन चाइना को बेनिफिट बेनिफिट तो चाइना को फायदा इसमें बहुत हो रहा है, लेकिन आप ये कहेंगे कि चाइना ये करवा सकता है और चाइना ने ये किया, ये बिल्कुल नहीं है। उसके रीजन ये है कि अमेरिका को ये द्वीप चाहिए था नंबर एक, और नंबर दो सबसे इंपॉर्टेंट चीज, एक वहां पर चिटागांव ट्रैक्ट है, ये चिटागांव का इलाका है, जो कि अमेरिका की निगाहों में है।
हम्म।
अमेरिका के साथ में बात हो रही थी Bangladesh Sheikh Hasina के पास में कि ये आप इलाका हमें दीजिए ताकि हम यहाँ पर एक क्रिश्चियन देश बनाएँगे। और अगर वो क्रिश्चियन देश बन जाता है तो वो क्रिश्चियन देश भारत के एकदम बेली में, एकदम साथ में है।
अच्छा।
तो वो क्रिश्चियन देश की फॉर्मेशन ये भी Sheikh Hasina ने बिल्कुल साफ इनकार किया हुआ था। ये जो दो चीजें हैं ये
सर ये बात उन्होंने एक इंटरव्यू में भी, ये बात उन्होंने एक इंटरव्यू में भी कही थी Sheikh Hasina की कि एक क्रिश्चियन कंट्री बनाना चाहता है अमेरिका, मतलब उन्होंने नाम लिया था एक गोरा आदमी।
बिल्कुल
जी।
एक्चुअली ये जो गोरा आदमी जो मैं बात करूँगा, ये गोरे आदमी सिर्फ Bangladesh में नहीं दिखे, ये सेम गोरा आदमी पाकिस्तान में भी दिखा था।
सर ये सर एक ये, ये बात मैं आपको रोकना चाहता हूँ सर, जो ईस्ट तिमोर बना था,
मैं हाँ जी,
क्या वैसा ही देश Bangladesh के करीब बनाना चाहता था वो गोरा आदमी जिसका जिक्र Sheikh Hasina ने किया था अपने एक इंटरव्यू में?
हम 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 अपने दर्शकों को ये पहली ना बुझाएँ, मैं तो बता सकता हूँ, ये जो गोरा आदमी जिसकी हम बार बार बात कर रहे हैं, ये और कोई नहीं है, ये Donald Lu है। Donald Lu ये एक ऐसे शख्स हैं, ये जहाँ जाते हैं वहाँ तख्ता पलट की कोई ना कोई कार्रवाई हो जाती है।
जी। हम्म। हम्म।
याद है जब पाकिस्तान के अंदर इमरान खान ने बोला था कि मेरे को अप्रोच किया गया और मेरे को ये बोला गया, वो उसमें भी इन्हीं भाई साहब का हाथ था।
जी।
तो ये एक जब ये
सर थोड़ा आप बता सकते हैं Donald Lu के बारे में, थोड़ा सा बता दीजिए कौन है ये, क्या काम करते हैं, कहाँ से है?
ये ये अमेरिका के एक जाने में जाने माने डिप्लोमेट है। वैसे तो जो इनकी कोई डायरेक्ट ऐसे कोई वो नहीं है, डायरेक्ट वाले तो एक एक और शख्स हैं, उनका भी फिर से उनका भी जिक्र आएगा, जो Bangladesh में अमेरिका के एम्बेसडर थे, उनका भी जिक्र मैं अभी करूँगा। लेकिन इनकी आपने मुझसे बात की तो इनका सिर्फ यही है कि साउथ ईस्ट एशियन अफेयर के लिए ये जाने जाते हैं। ये अमेरिका के हर तरफ से आ, कोई भी जो कहते हैं ना डर्टी जो ट्रक्स डिपार्टमेंट होता है, ये उसके आप इनको मानिए कि ये उसको कैरी फॉरवर्ड करने वाले यही यही शख्स है।
सर्वे सर्वा है ये तो उस्ताद है, मतलब Donald Lu जो आप बता रहे हैं।
ये ये बिल्कुल बिल्कुल उस्ताद है। और लेकिन बात यह कि Bangladesh में हमारी भी निगाहें उतनी पैनी है, तो ये हमने भी हम हम भी पहचानते हैं, मतलब हम यानी कि जो हमारे देश के अंदर जो भी जो people those who really matter in the different departments, they also know it. तो ये ऐसा नहीं छुप नहीं सकते। अब देखिए जैसे पाकिस्तान एक बहुत ही, पाकिस्तान को हम बोलते हैं ना कि अभी इस समय वो जो भी काम कर रहा है वो एक बिल्कुल घायल सा सियार की तरह, घायल सियार, शेर नहीं बोलूँगा, सियार की तरह काम कर रहे हैं, क्योंकि हर तरफ तो पाकिस्तान कंगाल हुआ हुआ है। उनकी इकोनॉमी देख लीजिए, उनको ऊपर से तारीफ।
सर मैं कहना चाहता हूँ आपको कि इससे क्या पाकिस्तान को फायदा होगा जो तख्ता पलट हुआ है Bangladesh के अंदर?
क्या वो फायदे में है? वो खुश हो रहा हो मन मनी मन के अंदर कि अच्छा हो गया sheikh hasina चली गई है?
देखिए, खुश तो वो बहुत जरूर हो रहा है, बाकी फायदा होगा या ना होगा ये थोड़ा सा टाइम बताएगा।
हम्म।
देखिए, आप देखिए,
लेकिन जो अभी जो अंतरिम गवर्नमेंट बनी है, क्या वो पाकिस्तान प्रो है?
मैं आपको बताता हूँ। देखिए, जब Bangladesh आजाद हुआ था, एक तरफ तो मुक्ति वाहिनी थी, जो अपनी मुक्ति वाहिनी सेना थी, जो Bangladesh के जो अपने फ्रीडम फाइटर्स थे, और एक तरफ उन्हीं के देश में Bangladesh में एक और पार्टी है जमायत इस्लामी, वो रजाकार, वो वो लोग थे।
जमात।
Jamaat Islami is a fundamentally driven Islamist party, इनका नेशनलिज्म से कोई लेना देना ना था ना है। ये वही जमात इस्लामी है जिन्होंने पाकिस्तान आर्मी की मदद की और पाकिस्तान आर्मी को वो जो, जो उनके ऊपर जितने भी चार्जेस हैं कि उन्होंने हिंदुओं के घर जलाए, रेप किया, लूटा, वो उन सब में इनके जो, जो, जो पॉइंट्स मैन थे या जो इनको इंटीग्रेट करने वाले थे वो यही लोग थे, यानी कि जमायत इस्लामी।
हाँ, हाँ।
Bangladesh में देखा जाए तो आज की डेट पे तीन इंपॉर्टेंट पार्टीज हैं। Number one Awami League, Awami League जो कि शेख मुजीबुर रहमान जिन्होंने Bangladesh को आजादी दी, उनकी पार्टी, जो sheikh hasina जिसकी अभी तक प्रधानमंत्री थी, ये एक वो पार्टी जो कि काफी लिबरल है और काफी सेकुलरिस्ट फंडामेंटल्स पे काम करती है।
हाँ। हम्म। हम्म।
और सेकंड पार्टी जमायत इस्लामी, जमायत इस्लामी ये वो पार्टी है जिन्होंने पाकिस्तान की मदद की, ये वो पार्टी है जो कि सिर्फ इस्लामिस्ट फंडामेंटलिज्म को बढ़ावा देती है, और यही पार्टी को सुप्रीम कोर्ट ऑफ Bangladesh ने अभी कुछ साल पहले इसको बैन कर दिया था कि आप हिस्सा नहीं लेंगे इलेक्शन के अंदर।
हम्म। हम्म।
तो ये जो जनवरी के अंदर भी जो इलेक्शंस हुए हैं उसमें फिर बचा ही क्या, एक बीएनपी बची, Bangladesh नेशनल पार्टी, जो कि खालिदा जिया की थी, और एक ये तो हट गए, ये तो जमात इस्लामी वाले तो उन्होंने तो सुप्रीम कोर्ट ने मना कर दिया।
हम्म। हम्म।
और बीएनपी को पता था कि इस बार अगर हम इलेक्शन में जाएँगे तो हम जीतने का चांस ही नहीं है, तो उन्होंने अपने आप को विड्रॉ कर लिया। तो रहेगी एक पार्टी, और उस पार्टी यानी कि sheikh hasina की पार्टी, और वही पार्टी ने अपनी गवर्नमेंट बनाई।
सर, तो sheikh hasina के जाने के बाद क्या,
लोग इसको तोड़ मोड़ के,
क्या तो क्या जमात इस्लामी वापस ताकत में आ गई है? आपको लग रहा है कि जमात वापस अब ताकत में आ चुका है?
मैं आपको बताऊँ, ये अभी से नहीं ताकत में आई। जमात, ये जो पूरा आईएसआई पाकिस्तान, पाकिस्तान के जो खुफिया एजेंसी है आईएसआई, उसके थ्रू इनका पिछले 10 या 12 साल से इनका गेम चल रहा है, आस्ते आस्ते इन्फिल्ट्रेट हुआ है। जमात इस्लामी, उसमें उनको ज्यादा मेहनत करने की जरूरत नहीं थी क्योंकि वो भी फंडामेंटलिस्ट हैं, वो भी चाहते हैं कि पाकिस्तान, वो चाहते नहीं थे कभी कि Bangladesh बने, वो भी पाकिस्तान को चाहते हैं। और ये वही लोग हैं जो आप देखते हैं कि मुजीबर, शेख मुजीबर रहमान के स्टैचू को, जो उनके बुत के ऊपर चढ़ के जो तोड़ रहे हैं, ये स्टूडेंट्स नहीं तोड़ रहे, तो ये वो तोड़ेगा जो उसको
जी सर, इनके मतलब फाउंड, जो फाउंडिंग फादर है उनके मुजीबुर रहमान के, मतलब ये तो एक दुनिया के सामने बहुत ही अलग तस्वीर आई थी, जिन्होंने Bangladesh का एक तरह से कह सकते हैं कि उनकी बहुत बड़ी भूमिका थी Bangladesh को बनाने में, और उन्हीं की मूर्ति तोड़ दी गई। ये तो समझ से पर है।
हम्म, ये देखो, ये, ये, ये जो आप बात कर रहे हैं, ये एक, ये हम नॉर्मल इंसान, हम मैं और आप जैसे सोच सकते हैं ये कैसा हो गया, लेकिन अगर आप सोचें तो जिस ये जो पार्टी है जमात इस्लामी, इसने शुरू से ही Bangladesh के जब फॉर्मेशन हो रही थी तब से इन्होंने हिस्सा नहीं लिया। ये नहीं चाहते ही नहीं थे कि Bangladesh कभी पाकिस्तान से हटके बने। Bangladesh में पाकिस्तान आर्मी का साथ देने का मतलब क्या है?
जी।
तो जब ये शुरू से है तो इन्हें तो शेख मुजीबुर रहमान, उसकी पार्टी, उसकी फैमिली से सख्त नफरत है। शेख मुजीबुर रहमान को जब आर्मी ने उनके घर में, आर्मी के कुछ लोगों ने उनके घर में जाके जब उनका कत्ल किया, जिसमें शेख मुजीबुर रहमान और उनके फैमिली वाले ज्यादा से ज्यादा लोग उन्होंने कत्ल कर दिए, तो ये किसका, ये किसकी चाल थी? कौन, कौन चाहता था कि शेख मुजीबुर रहमान ना रहे? ये उनकी अवामी लीग तो नहीं चाहती थी। तो कौन लोग थे? कब से इन्फिल्ट्रेशन शुरू हो गया? तो पाकिस्तान किसके कहने से? पाकिस्तान यूएस के कहने से। पाकिस्तान तो जो पैसा देगा वो वैसा है, यूएस का पैसा पाकिस्तान, यूएस ने बोला पाकिस्तान को क्या ये आप ये करवाइए, क्योंकि sheikh hasina ना तो हमारी बात मान रही है, ना ही तो हमने आइलैंड के लिए हमने बोला हमें वो भी नहीं दे रही, हमने बोला चिटागांव ट्रैक के लिए अंदर हमें चाहिए वो नहीं मिल रहा, और ये तो बिल्कुल ही इंडिपेंडेंट हो गई है।
हम्म।
तो ये रीजन, ये काम डर्टी काम करवाने का जो है, पैसे लेकर या जैसे भी, वो आईएसआई ने इसके थ्रू किया है। रही बात स्टूडेंट एजुकेशन ऑन ग्राउंड, उसका तो कोई मतलब नहीं है। 1971 के अंदर जब भारत, जब इनका देश आजाद हुआ था, भारत ने आजाद करवाया, उसके बाद में अगले साल शेख मुजीबुर रहमान ने ये कोटा सिस्टम शुरू किया, ये reservation दिया गवर्नमेंट जॉब्स में, और ये छप्पन प्रतिशत कोटा था, और इस छप्पन प्रतिशत में तीस प्रतिशत कोटा जो था वो जो फ्रीडम फाइटर्स थे उनके बच्चे के लिए ये ऑब्वियसली, क्योंकि वो पूरी जनरेशन ने फ्रीडम फाइटर में ही अपना पूरा अपना अपनी लड़ाई में ही अपना स्वतंत्रता की लड़ाई में ही अपना पूरा टाइम निकाल दिया था, तो उनके बच्चों को ये मिल रहा था कोटा।
जी।
तो ये उन्नीस सौ 72 से शुरू हुआ, लेकिन जब एक दो जनरेशन जब निकल चुके थे उसके बाद में लोगों में अनरेस्ट होना शुरू हुआ कि ये जो तीस प्रतिशत, छप्पन प्रतिशत के अंदर तीस प्रतिशत जो कोटा है ये शायद थोड़ा सा ज्यादा है, ये नहीं होना चाहिए।
हम्म। हम्म।
और जब ये ज्यादा, जब ये शुरू हुआ तो ये sheikh hasina जो अभी बेचारी नहीं है, ये इसकी पार्टी थी और इन्होंने ये कोटा सिस्टम खत्म किया और इन्होंने बोला आपसे कोई कोटा नहीं होगा और जो भी सब कुछ होगा वो मेरिट के ऊपर होगा।
जी।
तो और इनके ऊपर
सर तो क्या, अ, एक सवाल मेरा बीच में कि क्या सेना का भी इसके अंदर कहीं ना कहीं हाथ रहा तख्ता पलट में, या सेना, अ, sheikh hasina के साथ थी, या उन्होंने सोचा कि माहौल बिगड़ रहा है देश का तो sheikh hasina को निर्वासित कर दिया जाए? सेना का कितना बड़ा रोल था?
देखिए,
मैं सीधा सीधा साफ साफ बात कहूं तो सेना का कितना बड़ा रोल था Bangladesh के?
देखिए, मैं साफ साफ आप
जी।
हमारी तो ये फ्री एंड फ्रैंक बात हो रही है, तो कितना हाथ था Bangladesh Army का, तो ऐसा है कि Bangladesh Army ने तो इसमें कोई भी हिस्सा डायरेक्टली नहीं लिया।
जी। हम्म। हम्म।
हाँ, इन्होंने, अ, चाइना के टियानमेन स्क्वायर जैसा भी कोई एक्शन नहीं किया।
जी। हम्म।
इन्होंने ये बोल दिया था कि हम इनके ऊपर गोली नहीं चलाएँगे, यहां तक तो सही है, लेकिन आप ये भी आपको मानना पड़ेगा कि sheikh hasina को अगर किसी ने बचाया है, नहीं तो इस इनका भी वही हश्र था जो इनके फादर का था।
जी। हम्म।
अगर बचाया इनको वहां पे बाहर निकाल के लेके गए और उनको हेलीकॉप्टर दिया अगरतला जाने के लिए और वहां से हिंडन तक के लिए, तो वो भी आर्मी ने ही किया।
हम्म।
तो आर्मी ने इतना तो उनके लिए जरूर किया।
सर, एक ये बात भी है कि जो आर्मी चीफ है वो इनके रिश्तेदार हैं sheikh hasina के, Bangladesh.
और आर्मी के हाँ, जो वकर हैं वो उनके रिलेशन में इनके, और यही, अ, sheikh hasina है जिन्होंने इनको डिफरेंट लेवल पे ला ला के इस लेवल तक लाए। लेकिन आपको मालूम है कि इस, अ, इस, इस, इस गेम के अंदर शायद कोई किसी का सगा नहीं होता, तो ये तो बिल्कुल सही है कि ये जान पहचान के और ये sheikh hasina ने उसको इस लेवल तक लाया, लेकिन जब मौका आया तो वो भी उनके साथ में खड़े हुए, ओवर्टली नहीं दिखे। तो आप, आप अब Bangladesh Army पर
सर मेरे आखिरी तीन सवाल होंगे आप आखिरी तीन सवाल मैं आपसे पूछना चाहता हूँ।
बोलिए।
सर पहला सवाल तो ये है कि sheikh hasina और आवामी लीग का अब क्या भविष्य है?
बिल्कुल,
sheikh hasina क्या भारत ही रहेंगी या कोई दूसरे देश में जा सकती हैं? और तीसरा है क्या वो फिर से Bangladesh लौटेंगी हालात सामान्य होने के बाद? मतलब एक सवाल में तीन सवाल तो ये हो गए।
ओके।
जी।
तो इस प्रकार से तो आप मुझसे 9 सवाल पूछ लेंगे, 3 सवाल में 3 सवाल एक।
नहीं, ऐसा नो नहीं है आप नहीं नहीं, ये पूरा क्या पूरा आपको जी बताइए।
अच्छा ठीक है। देखिए, sheikh hasina बहुत अनफॉर्चुनेट है कि अमेरिका ने उनका वीजा कैंसिल कर दिया, जो हमें सुनाई पड़ा, जो सुनाई पड़ता है कि अमेरिका ने उनको वीजा कैंसिल कर दिया। और ये वही अमेरिका है जो शेख मुजीबुर रहमान के जो कातिल थे उनको उन्होंने शरण दी अमेरिका में और कनाडा में। लेकिन शेख मुजीबुर रहमान की जो फादर ऑफ द नेशन है, उसकी जो बेटी है और जिसने Bangladesh को किस लेवल से फाइनेंशियली कहाँ से कहाँ तक लेकर आए, उसके लिए अमेरिका में कोई जगह नहीं है।
हम्म।
और सेम बात यूके के लिए भी है।
हम्म।
ये दोनों चीजें, ये बहुत अफसोस की बात है। तो इसलिए जब तक अब वो देखते हैं कि वो वो कहाँ, ये उनके ऊपर डिपेंड करता है कि वो कहाँ जाना पसंद करेंगे। वो भारत में जब रहना चाहें तो रहेंगे। मेरे ख्याल से तो ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है कि क्यों ना क्यों ना वो हमारे देश के अंदर गेस्ट की तरह रहें। अगर हमने दलाई लामा को भी हम जगह दे सकते हैं।
लेकिन सर क्या पता इससे भारत और Bangladesh के रिश्तों पर क्या असर होगा अगर हम उनको शरण देते हैं तो इससे फर्क पड़ेगा?
आप, मैं आपसे पूछूँगा तो अगर आपने sheikh hasina को अपने यहाँ पर शरण नहीं दिया तो क्या हमारा और रिश्ता बहुत अच्छा हो जाएगा Bangladesh से? Bangladesh से हमारा रिश्ता अच्छा होना या ना अच्छा होना?
नहीं सर, सर जवाब आपको देना, मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, आप इस बार के जान इस इस मामलों के जानकार हैं तो वाजिब है कि मैं सवाल आपसे ही पूछूँगा और आप ही बेहतर तरीके से बता पाएँगे।
जी, मैं सिर्फ <laughs> ये कहना चाहता था कि उनको शरण देने या ना देने से Bangladesh से हमारा कोई रिलेशन में फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि Bangladesh में अब जो आए हैं
लेकिन वहाँ की जनता वहाँ की जनता जो अभी फिलहाल जो हम देख रहे हैं कि sheikh hasina से जो नफरत का जो माहौल बना है Bangladesh के अंदर, तो वह कहीं इंडिया के खिलाफ सेंटिमेंट्स तो नहीं बन जाएँगे?
इस समय तो बाकायदा इंडिया के खिलाफ सेंटिमेंट्स अगेंस्ट इंडिया के हैं, इंडिया के बिल्कुल खिलाफ हैं। लेकिन इस बार इस बार पहले जैसा नहीं हो सकता। अमेरिका ये नहीं सोच सकता कि मैं, अमेरिका ने सब चालें चल ली, अमेरिका किस लिए किया कि किसी को मालूम ना हो, ऐसा नहीं हो सकता। तो ये जो चाल है, जो अमेरिका की जो दोहरी चाल है, ये भी हम एक्सपोज कर रहे हैं। हमारे हिंदुस्तानी चैनल्स में आप जैसे जर्नलिस्ट क्यों इसको इतना उभार के बाहर दिखा रहे हैं और क्यों हम बहुत बेसिक लेवल पे बात कर रहे हैं। आज जो मेरी आपसे बात हो रही है बहुत बेसिक लेवल पे हो रही है जियोपॉलिटिकल के, कि इंटरेस्ट जा, इंटरेस्ट जागे हमारे श्रोताओं के बीच में और दर्शकों के बीच में, जो ये देखें कि ये गेम कैसे इंटरनेशनली ये गेम कैसे खेली जाती है। तो ये जब तक ये गेम आप पहचानेंगे नहीं तो इतनी आसानी से अवामी लीग आ, ऐसा नहीं है कि वो इस पूरे परिप्रेक्ष्य में या इस पूरे सीन से आउट हो जाएगी।
हाँ।
अभी बहुत, अभी तो खेल शुरू है।
आवा, अवामी लीग का क्या भविष्य है सर Bangladesh में? अवामी लीग का क्या भविष्य है, क्या ये बताइए आप, या पूरी तरह से खत्म हो चुकी है?
अवामी लीग बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं। ये एक ट्रांजिशन पीरियड होता है किसी भी देश की जिंदगी में, देश की लाइफ में ये बहुत छोटा पीरियड होता है। आप इस प्रकार से अवामी लीग को राइट ऑफ नहीं कर सकते, क्योंकि जैसे हम लोग ये पूरा गेम समझ समझ चुके हैं और हम बताने की कोशिश कर रहे हैं दुनिया को बार बार यही चीज़ बांग्लादेशीज को भी पता लगेगी। बांग्लादेशी के जो जितने निवासी हैं, वासी हैं, उनको भी मालूम चलेगा कि हम पर क्या हुआ। क्योंकि जो बातें कही गई थी कि जैसे ही बीएनपी पार्टी आएगी, ये sheikh hasina ने बोला था तीन साल पहले कि जैसे ही बीएनपी पार्टी आएगी तो देखना ये हमारे इस आइलैंड को ये अमेरिका के हाथ की गोदी में डाल देंगी। ये देखना चिटागांव ट्रैक को इस प्रकार करेंगी। अगर तो ये वाकई इस प्रकार से करने लगेंगे तो बांग्लादेशी ये ये मुझे नहीं लगता कि कोई भी बांग्लादेशी जो नागरिक होगा।
तो सर आप कहना चाहते हैं कि अगर Bangladesh के अंदर चुनाव होते हैं तो sheikh hasina फिर से Bangladesh जा सकती हैं, अगर सब कुछ सही रहा तो भविष्य में।
हाँ अभी हाँ अभी आपने जो इसकी जो लास्ट दो दिन का जो आया उसके अंदर ये इंडिकेशन साफ़ आ रहे हैं। अब ये नहीं है, वो बोले, उसने बोला है, उनके उनके बेटे ने बोला है कि अगर वहाँ का माहौल ठीक होगा तो मेरी माता sheikh hasina वापस वापस Bangladesh जा सकती है। आप उनको इस प्रकार से रूल आउट नहीं करें, क्योंकि हाँ ये सब एक इस समय बहुत मौसम, बहुत ही डेलिकेट सा सिचुएशन है, बट आप आप बिल्कुल रूल आउट नहीं कर सकते। अवामी लीग वापस आ सकती है।
ओके सर, मेरा अगला सवाल ये था कि जो हिंदुओं की स्थिति है Bangladesh के अंदर, जो काफी वीडियो सर्कुलेट हुए थे, चाहे वो एक्स पे देखा होगा आपने, अलग-अलग सोशल मीडिया पर, तो जिस तरह से अत्याचार हुए थे तख्ता पलट के बाद, आपको क्या लग रहा है कि क्या अब हिंदू सुरक्षित हैं Bangladesh में?
देखिए, हिंदू पहले भी सुरक्षित नहीं थे और अब भी सुरक्षित नहीं है और शायद आगे भी सुरक्षित नहीं रहेंगे Bangladesh में। आपने हिंदुओं की जो जनसंख्या है जिस प्रकार से घटी है, वो साफ़ इंडिकेशन ये कर रही है कि Bangladesh के अंदर, जैसे कि पाकिस्तान के अंदर भी ये एक मूवमेंट है और ये कुछ लोग इसको अपना एक धार्मिक कर्तव्य मानते हैं कि जितने हम गैर इस्लामी को हम इस्लाम में कन्वर्ट करेंगे उतना ही हम बहुत अच्छा काम, धार्मिक अच्छा काम कर रहे हैं। ये थिंकिंग जितना ज़्यादा बल पाएगी उतने ही ज़्यादा लोगों के ऊपर बर्बरता वापरी जाएगी, उतनी ही बर्बरता लोगों के ऊपर और की जाएगी। और हिंदू हर समय Bangladesh के अंदर इसी प्रकार से रहा है, तभी उनकी जनसंख्या भी घटी है। और अब जब वो हमसे शरण मांगने लगे हैं तो हम देख रहे हैं कि यहाँ पे अभी भी कुछ एक आ, कुछ एक राजनीतिक हैं और कुछ एक ऐसे पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं जो ये इंश्योर करेंगी कि नहीं, ये ऐसे चीज़ ना हो। जैसे हमने सीए या एनआरसी की जब बात हुई थी, अल्टीमेटली ये रीजन तो यही था कि जो हमारे हिंदुस्तानी भाई कहीं और हैं जिनके पास वो और कोई जगह नहीं है, आप उनको जगह दीजिए। अगर भारत में वो सुरक्षित नहीं रहेंगे हिंदू, तो फिर दुनिया के किस कोने में सुरक्षित रहेंगे? वो बात दूसरी है कि धर्म के नाम पर ये जरूरी नहीं है, क्योंकि आप देखिए कि जब एक इस्लामिस्ट कंट्री में अगर प्रॉब्लम हुई तो वहां पे मेरे ख्याल छप्पन और इस्लामिक देश हैं, लेकिन छप्पन इस्लामिक देश में किसी ने शरण नहीं दी, सिर्फ शरण दी तो एक हिंदू की शरण में Bangladesh की जो प्रधानमंत्री वो आई है, क्योंकि हमारा धर्म और हमारी संस्कृति इस प्रकार की है। तो ये धर्म जरूरी नहीं है कि धर्म ही बहुत ज्यादा प्ले करेगी, पॉलिटिक्स ज्यादा प्ले करेगी।
सर तो क्या जो जो अंतरिम सरकार है Bangladesh की, जी सर, जो अंतरिम सरकार है Bangladesh की, तो क्या जो अल्पसंख्यक जो वहां पर हिंदू है, बौद्ध है, ईसाई है, क्या उनको सुरक्षित रख पाएंगी या उनको भरोसा दे पाएंगी कि आपको पलायन करने की जरूरत नहीं है, आप Bangladesh में सुरक्षित हैं, अब माहौल सही हो चुका है?
और हम्म।
कि आपको ऐसा लगता है कि निकट भविष्य में ऐसी स्थितियां बनेंगी?
देखिए, जब आप इंटरनेशनल एराना में बात करना पड़ेगा, Bangladesh एक देश है जिसकी अपनी मान्यता है, और एक ऐसा टाइम था Bangladesh जब Bangladesh की जो जीडीपी थी बड़ी तेज ग्रो कर रही थी, पर कैपिटा इनकम हिंदुस्तान से ज्यादा था, मतलब Bangladesh एक बहुत अच्छा एस्टेब्लिश्ड देश था। हाँ, लास्ट कुछ सालों में नीचे आ रहा था। तो ये देश, इस देश को भी अपना पूरे अंतर्राष्ट्रीय बिरादरी के सामने ये ये पक्ष रखना पड़ेगा कि हमारे यहाँ पे माइनॉरिटी सेफ है, हमारे यहाँ पे हम सबकी वो सेफ्टी का ख्याल रखेंगे, क्योंकि जब तक वो ये नहीं करेंगे तो इंटरनेशनली अंतर्राष्ट्रीय जो हमारा एक कुटुंब है उसमें इनको जगह नहीं मिलेगी। तो ये मुझे नहीं लगता कि इतने आउटवर्डली और इतने ओपनली ये सब अपनी छोटी वाली माइनॉरिटीज को ये दबाएंगे, क्योंकि ये जो अंतर्राष्ट्रीय वॉच डॉग्स होते हैं वो भी आपको इस प्रकार से कार्य नहीं करने देंगे।
सर मेरा एक आखिरी सवाल था, जो Bangladesh के अंदर जो तख्ता पलट हुआ है, इसका भारत के ऊपर और जो सब कॉन्टिनेंट है इसके ऊपर क्या असर पड़ेगा साउथ ईस्ट एशिया पर?
भारत, हम पहली बात करते हैं भारत के ऊपर। भारत पे तो बहुत जबरदस्त फर्क पड़ेगा। आप देखिए ना, हमारे तरफ, हमारे चारों तरफ सब लोग खुश हैं, जो भी हमारे सो कॉल्ड दुश्मन, चाहे हम पाकिस्तान को ओपनली कहते हैं, वो बड़ा खुश है। उसको तो उनकी तो स्टेटमेंट ये आ रही है कि हमने Bangladesh का जो फॉर्मेशन हुआ था ये हमने अंडन कर दिया, तो वो इतने खुश हैं। अमेरिका बड़ा खुश है, उधर चीन भी बड़ा खुश है, मतलब सबके सब खुश हैं। सब भारत को एक अपना फिर से पूरा स्ट्रेटेजी और पूरा ये सब सामरिक जो रिलेशंस हैं एक दूसरे के साथ में फिर से वर्कआउट करने पड़ेंगे, और हम विश्व गुरु इस प्रकार से नहीं बनेंगे। ऐसा नहीं है कि ये सब चीजें किसी ने सोची नहीं होंगी हमारे यहाँ पे, इस सब चीज का होता है इसके इसके plan A plan B plan C सब तैयार होते हैं। Just wait and watch just have little time थोड़ा सा इसमें अपना हम हमें अपना वो रखना चाहिए पेशेंस रखना चाहिए। ये इतनी आसानी से हमारे अगेंस्ट नहीं जाएगा। बट हाँ आज की डेट के ऊपर नुकसान हमको ज़रूर हुआ है।
चलिए कर्नल साहब, News18 से बात करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
Thank you Harshit thank you so much for having me again.